हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे Angreji Academy को। जिसने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए पहले। देखिए दोस्तों, आज के इस सेशन के अंदर हम राजस्थान का इतिहास है, उसमें आरपीएससी की जो परीक्षा में पूछे गए जो क्वेश्चंस हैं उनकी शानदार तरीके से आपको एक्सप्लेनेशन करेंगे। राजस्थान के इतिहास के प्रश्न जो हैं वो आपकी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं और ये उन्हीं प्रश्नों को हम डिस्कस करेंगे जो आपकी एग्जाम में ऑलमोस्ट पूछे जाते हैं बार बार और प्रीवियस जो एग्जाम है उनमें पूछे गए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ये सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, किस चौहान शासक ने अजमेर को सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया था? तो दोस्तों यहाँ पे आपका जो आता है कि जब अजमेर की जो स्थापना हुई थी वो 1113 ईस्वी में हुई थी, ठीक है। और स्थापना करने वाले थे कौन? अजय राज जी थे। तो अजय राज ने यहाँ पे अजमेर की स्थापना की थी और राजधानी भी किसको बनाया था? अजमेर को बनाया था। तो याद रखना यहाँ पे। उसके बाद में देखिए इनकी जो शाखाएं चली थी, नाडोल के चौहान, फिर रणथंभौर में चौहान, सिरोही में चौहान, हाड़ौती के चौहान, इस तरह से ये अलग अलग क्या हो गई थी, शाखाएं विभाजित हो गई थी। तो प्रश्न जब भी आता है कि किस चौहान शासक ने अजमेर की सबसे पहले अपनी राजधानी बनाया और स्थापना की, तो 1113 में स्थापना हुई थी और अजय राज ने राजधानी बनाया और उसकी स्थापना की थी। तो ये आपका पहला प्रश्न हुआ। चलिए हम नेक्स्ट देखते हैं। महाराणा कुंभा ने किस युद्ध में विजय के उपलक्ष्य में चित्तौड़ में विजय स्तंभ बनाया? किस विजय के, यानी कि जो कौन सा युद्ध है जिसकी विजय के उपलक्ष्य में चित्तौड़ में विजय स्तंभ बनाया? कुंभा के द्वारा बनाया गया विजय स्तंभ है। बहुत बार प्रश्न आता है कि चित्तौड़ में जो विजय स्तंभ है वो किसके द्वारा बनाया गया है? महाराणा कुंभा के द्वारा बनाया गया है, लेकिन वो किस विजय के उपलक्ष्य में बनाया गया? तो दोस्तों देखो, सबसे पहले आपको क्या देखना है, आपको कई बार प्रश्न ये पूछ लें कि पहला जो विजय स्तंभ है वो कहाँ है? तो पहला विजय स्तंभ है वो कहाँ है? बयाना में। और बयाना कहाँ पर है? भरतपुर में है, ये याद रखना। पहला विजय स्तंभ की जहां बात करना उसकी बात कर रहा है। हम बात करें विजय स्तंभ की, तो दोस्तों इसका वास्तुकार है कौन? वास्तुकार है वो कई बार पूछ लेते हैं आपसे, तो इसका विजय स्तंभ का वास्तुकार था वो कौन था? जेता, याद रखना ये, ठीक है। ये जो विजय स्तंभ है वो नौ मंजिला इमारत है, ठीक है। ये नौ मंजिला इमारत है, इसकी जो हाइट है वो 122 फीट है और इसमें एक सौ तिरपन खिड़कियां हैं, ये भी याद रखना है। इसमें एक सौ तिरपन खिड़कियां हैं और ये भगवान जो विष्णु भगवान है उनको समर्पित है। ये कौन सा? विजय स्तंभ, इसलिए इसको विष्णु स्तंभ भी कहते हैं, इसको विष्णु ध्वज भी कहते हैं और इसको मूर्तियों का अजायब घर भी कहते हैं, ठीक है। अब ये जो महाराणा कुंभा थे, ये विजय स्तंभ जब बनाया था तो किस सारंगपुर का जो युद्ध हुआ था, तो उस सारंगपुर के युद्ध में, ठीक है, किस किस के बीच में हुआ था? कुंभा और खिलजी के बीच में। कुंभा और खिलजी के बीच में कब हुआ था? चौदह सौ सैंतीस में।
चौदह में सारंगपुर का जब युद्ध हुआ था तो उसमें यहाँ पे कुंभा ने विजय प्राप्त की थी और उस विजय के उपलक्ष्य में यहाँ पे क्या बनाया था, विजय स्तंभ बनाया था। वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कैसे भी आपसे पूछे आप आराम से इसको कर दोगे। नेक्स्ट है, जेंटलमैन एग्रीमेंट का संबंध रहा है। दोस्तों जेंटलमैन एग्रीमेंट आपको याद होगा कि जब 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन चला था, भारत छोड़ो आंदोलन जब चला था 1942 में, तभी जेंटलमैन एग्रीमेंट हुआ था, ठीक है। और इसका मुख्य उद्देश्य किसका, जेंटलमैन एग्रीमेंट का मुख्य उद्देश्य क्या था कि इसमें जयपुर है वो भारत छोड़ो जो आंदोलन हुआ था उसमें भाग नहीं लेगा, यानी कि जयपुर रियासत है वो इस जेंटलमैन एग्रीमेंट का मुख्य उद्देश्य यही था कि भारत छोड़ो आंदोलन में जयपुर रियासत है वो भाग नहीं लेगी। और आपको याद होगा तो ये तो क्या आ गया आपका, जयपुर रियासत आ गया, आंसर तो आपका ए हो गया। अब इसमें क्या आता है कि जयपुर प्रजामंडल के जो अध्यक्ष थे हीरालाल शास्त्री, हीरालाल शास्त्री, अब ये हीरालाल शास्त्री और जयपुर के प्रधानमंत्री थे मिर्जा इस्माइल, इन दोनों के बीच हुआ था, ठीक है। ये जो समझौता हुआ था जेंटलमैन एग्रीमेंट, कई बार आपसे पूछ लेते हैं किस किस के बीच में हुआ, तो व्यक्ति की बात पूछेंगे तो आपको हीरालाल शास्त्री और मिर्जा इस्माइल, मिर्जा इस्माइल कौन थे, जयपुर के प्रधानमंत्री, और यहाँ पे जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष थे हीरालाल शास्त्री, इन दोनों के बीच में हुआ था। और उसके बाद में यहाँ पे एक व्यक्ति इनसे नाराज होकर तो एक अलग मोर्चा बना था जिसका नाम था आजाद मोर्चा। याद रख लो कि जो मैं बोल रहा हूँ आपको ये लिखना है, वहां क्या बनाया था, आजाद मोर्चा बनाया था। और आजाद मोर्चा बनाया किसने था, हरीश चंद्र ने बनाया था, बाबा हरीश चंद्र ने 1942 में। याद रखना दोस्तों, ये सारी की सारी जो चीजें मैं बता रहा हूँ आपको पेन और आपको अपनी नोटबुक लेके इसमें क्या करना है, नोट करके रखना है, सारी चीजें आपसे पूछ ले पूछेंगे। जेंटलमैन एग्रीमेंट के बारे में मैंने आपको काफी सारी बातें बताई हैं, याद आपको रखना है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट बातें हमारी जो है वो चलती रहेंगी। चलिए नेक्स्ट क्या आता है, बीकानेर राज्य की ओर से मार्च उन्नीस अठारह सौ अठारह में अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? अंग्रेजों के साथ सहायक संधि पर हस्ताक्षर किसने किए थे? तो देखो याद रखो कि सबसे पहले संधि करने वाला जो जिला था, ठीक है ना, सबसे संधि करने वाली जो रियासत थी, जिले की बात नहीं कर रहे हम, रियासत की बात कर रहे हैं, तो वो करौली थी। उसके बाद में क्या आता है आपका, कोटा आता है, उसके बाद में क्या आता है, सिरोही आता है, ठीक है दोस्तों। अब ये क्वेश्चन पूछा है कि बीकानेर राज्य की ओर से अंग्रेजों के साथ सहायक संधि करने पर हस्ताक्षर किसने किया था? तो दोस्तों इसमें क्या आता है, काशीनाथ ओझा, ठीक है, याद रख लोगे इस चीज को, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। काशीनाथ ओझा थे, वो बीकानेर की जब संधि हुई थी, सहायक संधि अंग्रेजों के साथ में 1818 में, तब उन्होंने क्या किए थे, उस संधि पर हस्ताक्षर किए थे। चलिए नेक्स्ट आता है, अलाउद्दीन खिलजी ने किस दुर्ग को विजित कर उसका नाम खैराबाद रखा था? देखो ये जो है अलाउद्दीन खिलजी, यहाँ पे क्या आता है, सबसे पहले आता है चित्तौड़गढ़ का दुर्ग, जिसमें चित्तौड़गढ़ का उसमें क्या होता है, दुर्ग पे तेरह सौ तीन में क्या हुआ था, तेरह सौ तीन में अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया था, ठीक है। और यहाँ पे नाम क्या रखा था, खिजराबाद। तो यहाँ तो इसका नाम तो क्या हो गया, खिजराबाद, ठीक है। फिर दूसरा आपका क्या आता है, यहाँ पे रणथंभौर, ये हुआ था तेरह सौ एक में। रणथंभौर कब हुआ था, तेरह सौ एक में हुआ था, इसका कोई भी नाम नहीं बदला गया था। उसके बाद में आता है आपका सिवाना, तो सिवाना में क्या हुआ था, तेरह सौ आठ, ठीक है। इसका नाम भी क्या रखा था, खैराबाद रखा था, याद रखना है, क्या रखा था, खैराबाद, ठीक है। किसका नाम, सिवाना का। और ये तो लोहागढ़ आपका अलग है। एक और था जिसपे अलाउद्दीन खिलजी ने अटैक किया था, वो कौन सा था, जालोर, ठीक है ना। जालोर पर कब किया था आक्रमण, तेरह सौ ग्यारह में। कब किया था, तेरह सौ ग्यारह में। और इसका नाम क्या रखा था, जलालाबाद, ठीक है। तो दोस्तों आंसर आपका क्या आ गया इसमें, स आ गया है, क्योंकि स सिवाना जो है उसका नाम रखा था खैराबाद, तो आपका आंसर क्या बन गया, स बन गया। एक चीज का और ध्यान रखना आपको कि जो सिवाना है वो कहाँ पर है, बाड़मेर में है, ठीक है, ये बाड़मेर में है। और ये जो सिवाना का जो दुर्ग है वो कौन सी पहाड़ी पर है, तो याद रखना हल्देश्वर पहाड़ी पर है, ठीक है। और इसका निर्माण किसने करवाया था, वीर नारायण पंवार ने करवाया था। किसने करवाया था, वीर नारायण पंवार ने। तो दोस्तों ये जो चीज़ें हैं आपको इन्फॉर्म जो किया है सारी की सारी, ये आपको क्या करना है, अपना उसमें नोट करके रखना है। अगला प्रश्न है, अंग्रेजों ने मांगरोल के युद्ध में जो अठारह सौ इक्कीस ईस्वी में हुआ था, कोटा के जो महाराजा थे उनके विरुद्ध किसकी सहायता की थी? कोटा के महाराजा जिनको क्या कहा जाता था, कोटा का दुर्गादास राठौड़ कहा जाता था, ये भी याद रखना। तो वो कौन थे दोस्तों, जालिम सिंह, ठीक है ना। अंग्रेजों ने मांगरोल के युद्ध में कोटा के महाराजा के विरुद्ध इनकी किसकी सहायता की थी, जालिम सिंह की सहायता की थी। और इनको क्या कहा जाता था, कोटा का वीर दुर्गादास राठौड़। अगला आता है, राजस्थान की एकमात्र कौन सी रियासत थी जहां पर उत्तराधिकारी शुल्क नहीं लिया जाता था? तो दोस्तों देखो, सबसे जिसको हम क्या बोल सकते हैं, सबसे पिछड़ी रियासत बोल दीजिए चाहे। और यहाँ पे भाटी वंश क्या करते थे, राज करते थे। इसको मांड प्रदेश भी कह सकते हैं, इसको वल्लभ प्रदेश भी कह दीजिए आप। तो यहाँ पे क्या है, जो उत्तराधिकार शुल्क है वो नहीं लिया जाता था। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, राइट, जैसलमेर आ जाएगा, सी आंसर।
अगला क्वेश्चन है, महाराजा तख्त सिंह यानी कि मारवाड़ के थे, राज्याभिषेक के उत्सव में कौन सा पॉलिटिकल एजेंट सम्मिलित हुआ था? दोस्तों लुडलो, ऑक्टरलोनी, अल्वेस या फिर रास। तो याद रखना तख्त सिंह जो मारवाड़ के थे उनका जब राज्याभिषेक हुआ था तो वहाँ के जो पॉलिटिकल एजेंट थे वो कौन थे? लुडलो, ठीक है ना, ये लुडलो थे, वो सम्मिलित हुए थे। किस कछवाहा शासक ने अपनी पुत्री का विवाह सम्राट अकबर से किया था? यानी कि देखिए सबसे पहले जो मुगल थे, मुगलों से संबंध स्थापित करने वाले कौन थे दोस्तों? राजा भारमल थे। इन्होंने पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में, ठीक है, सांबर झील के पास में उनकी जो पुत्री थी हरकाबाई, जो भारमल की क्या थी, बेटी थी, ठीक है, वो भारमल की बेटी का विवाह है अकबर से किया था। और वो किसके, सांबर झील के पास में, जिसको अपन कहाँ पे है, शाकंभरी माता का मंदिर भी है वहाँ पर, और उस क्षेत्र को हम क्या कहते हैं, सपादलक्ष भी कहते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित युग्मों में कौन सा गलत है? आमेर राज्य की स्थापना नौ सौ सड़सठ ईस्वी में हुई थी। जैसलमेर की स्थापना 1155 मान लीजिए या फिर छप्पन मान लीजिए राव जैसल के द्वारा। अजमेर की जो स्थापना हुई थी वो 1113 में हुई थी, अजय राज ने की थी। तो यहाँ पे गलत वैसे कौन सा हुआ आपका, ये हुआ। और उदयपुर की स्थापना पंद्रह सौ उनसठ में उदय सिंह के द्वारा हुई थी। याद रख लोगे दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यहाँ पे। नेक्स्ट है, निम्न में से किनके शासनकाल को मेवाड़ की चित्रकला के इतिहास का स्वर्ण युग माना जाता है? मेवाड़ की चित्रकला के इतिहास का स्वर्ण युग, वैसे जो चित्रकला का स्वर्ण युग है वो जगत सिंह का माना जाता है, लेकिन यहाँ पे आपका जो आंसर आता है वो क्या है, महाराणा अमर सिंह। ठीक है, जो चावंड चित्रशैली थी उनका स्वर्ण युग अमर सिंह के शासनकाल को माना जाता है। तो याद रखना, मेवाड़ की जो चित्रकला हुई है उनका जो इतिहास था, उनके स्वर्ण युग है वो महाराणा अमर सिंह के शासनकाल को माना जाता है। तो इसमें आपका आंसर आ गया ब आ गया। नेक्स्ट है, अकबर के नवरत्नों में राजपुताना के कौन से कवि थे? अकबर के नवरत्नों में राजपुताना के कौन से कवि थे? देखिए नवरत्नों की हम बात कर रहे हैं तो एक शासक और भी हुए थे, ठीक है, जिनके दरबार में क्या थे, नवरत्न थे। तो वो थे चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको हम विक्रमादित्य भी कहते हैं, उनके दरबार में भी नवरत्न थे। ठीक है, उसके बाद में हमारी बात कहाँ आती है कि अकबर के नवरत्नों की बात आती है। तो अकबर के नवरत्नों में यहाँ पे आपका आंसर क्या आता है? अबुल फजल। और एक चीज़ का और ध्यान रखना, यहाँ पे अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि जो एकमात्र शासक है, एकमात्र शासक जो है वो कौन से हैं जो अकबर के नवरत्नों में है, तो ध्यान रखना मान सिंह प्रथम। कौन से हैं? मान सिंह प्रथम है, ये याद रखना। मान सिंह प्रथम है वो अकबर के नवरत्नों में भी एक है। और यहाँ कवि की जब हम बात करेंगे तो यहाँ लिखना अबुल फजल। नेक्स्ट है, राजस्थान में स्थापत्य कला का जन्मदाता किसे माना जाता है? स्थापत्य कला का जन्मदाता है वो जो गिरी दुर्गों का स्वामी है। किसका? गिरी जो दुर्ग हैं उनका भी स्वामी है। कौन है? राणा कुंभा। ठीक है, इनको स्थापत्य कला का जन्मदाता, इनको चाहे आप लोग अभिनव भरताचार्य कह दीजिए, चाहे हाल गुरु कह दीजिए, दान गुरु कह दीजिए, चाप गुरु कह दीजिए, ठीक है, ये इनकी उपाधियां थी। अगर आपसे पूछा जाए उपाधियों के बारे में तो ये भी याद रखना है। तो ये रख लोगे, स्थापत्य कला का जन्मदाता इनको राणा कुंभा को कहते हैं। 1803 निम्नलिखित में से किस राज्य ने कंपनी का संरक्षण स्वीकार नहीं किया था? जो कंपनी थी उसका संरक्षण स्वीकार करने वाला पहला जो रियासत थी वो थी भरतपुर, ठीक है। उसके बाद में दूसरी थी अलवर, उसके बाद में जयपुर, उसके बाद में जोधपुर, ठीक है। आप पेन वगैरह लेके और यहाँ पे नोट कर लीजिए, यहाँ पे पेन और नोटबुक। उसके बाद में एक बूंदी ने भी किया था, ठीक है। तो देखिए भरतपुर आ गया, अलवर आ गया, जयपुर आ गया, जोधपुर आ गया, बूंदी आ गया। इन्होंने 1803 में जो कंपनी थी ईस्ट इंडिया कंपनी, उनका जो संरक्षण था वो स्वीकार कर लिया था। अब यहाँ पूछा है नहीं किया, तो दोस्तों कोटा था ना, कोटा, ठीक है, इसने संरक्षण को स्वीकार नहीं किया था, ये याद रखना। मैं आपको बताता हूँ 1803 की कहानी क्या होती है। देखिए 1803 के अंदर, 1803 में आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। 1803 में आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था, यानी कि अंग्रेज और मराठों के बीच में जब युद्ध हुआ था तो वहां का एक जो शासक था जसवंत सिंह होलकर, मराठा शासक कौन था? जसवंत सिंह होलकर। ये दौड़े आए और भरतपुर के जो दुर्ग है उसमें जब युद्ध हुआ था तो वहां पे भरतपुर के दुर्ग में इनको क्या दी थी? शरण दी थी। किसको दी थी? जसवंत सिंह होलकर को। अब इनका पीछा करते हुए एक अंग्रेज जो अधिकारी था लेक, वो आया और भरतपुर पे क्या किया था, उनके दुर्ग पे अटैक किया था और वो जीत नहीं पाए, ठीक है। तभी तो कहते हैं ना कि वो अजय दुर्ग के नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ये याद रखना है। आपका आंसर क्या बन गया इसमें? कोटा है। और ये कहानी भी आपको याद रखनी है और वेरी इंपॉर्टेंट।
नेक्स्ट है, अंग्रेजों से संधि करने वाला पहला राज्य। तो अंग्रेजों से संधि करने वाला सबसे पहला कौन सा आता है? करौली आता है। ठीक है, जो सर्वप्रथम आता है ना वो कौन सा आता है? करौली आता है। इसी में जो ऑप्शन है उसके अकॉर्डिंग पूछा है। तो सबसे पहला वाला करौली, और करौली के शासक कौन थे उस समय? हरबख्श पाल। हरबख्श पाल थे, याद रखना ये जो आपसे पूछेंगे। हरबख्श पाल 1817 की बात है, ठीक है, सबसे प्रथम। अब अंग्रेजों से संधि करने वाला पहला राज्य इसमें ऑप्शन के अकॉर्डिंग कौन सा है? कोटा है। और सबसे जो लास्ट है वो कौन सा है? सिरोही। और यहाँ पे शिव सिंह थे, शिव सिंह इसके शासक। तो ये तीन, दो तीन चीजें हैं आपको इसमें याद रखनी है। आपका आंसर क्या हो गया इसमें? ब हो गया। नेक्स्ट है, पृथ्वीराज विजय किसकी रचना है? पृथ्वीराज विजय है वो जैनक की रचना है। ठीक है, पृथ्वीराज विजय की रचना क्या नाम है? जैनक है। देखो यहाँ पे एक झील है, तो उस झील के बारे में, ये जो झील है वो है अन्ना सागर झील। ठीक है, अन्ना सागर झील है, उसके बारे में ये कहा गया है कि दुर्गों के खून को साफ करने के लिए इस झील का निर्माण कराया गया था। और ये झील है उसका निर्माण कब कराया गया? ग्यारह सौ सैंतीस में। ठीक है, अर्णवराज के द्वारा। किसके द्वारा कराया गया? अर्णवराज के द्वारा ग्यारह सौ सैंतीस में अन्ना सागर झील का निर्माण कराया गया। एक पृथ्वीराज विजय के अलावा पृथ्वीराज रासो भी आता है, तो उसके रचनाकार कौन है? चंद्रबरदाई। पृथ्वीराज विजय के रचनाकार कौन है? जैनक है। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, बिसलदेव रासो के लेखक कौन है? बिसलदेव रासो के लेखक है वो कौन है? बिसलदेव रासो हैं, उनको विग्रहराज चतुर्थ भी कहते हैं, कवि बांधव भी कहते हैं। ठीक है, जिन्होंने संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया था और जो सबसे पहले दिल्ली पर अधिकार भी किया था इन्होंने। ठीक है, तो बिसलदेव रासो हैं, उनके लेखक है नरपति नालय। ठीक है, इसी जो विग्रहराज चतुर्थ हैं, इनके दरबारी कवि थे कौन? सोमदेव, जिन्होंने ललित विग्रहराज लिखा था। ये भी याद रखना आपको, ललित विग्रहराज किसने लिखा था? सोमदेव ने। विसलदेव रासो के लेखक हैं नरपति नालय है, और ये इनको कवि बांधव की जो लिखा था, हरिकेले नाटक लिखा था कवि बांधव ने। ये दो तीन चीजें आपको इसमें याद रखनी है। सातवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी का काल कौन सा काल कहलाता है? देखिए 648 ईस्वी में हर्ष की मृत्यु के बाद में, और यहाँ पे ये जो राजपूत काल आया था, कौन सा? राजपूत काल, यानी कि सातवीं शताब्दी से बारहवीं शताब्दी का जो काल था वो राजपूत काल था। इसमें इसको राज्यों में राज्यों का काल भी कहते हैं, सामंत काल का स्वर्णयुग भी कहते हैं, राजपूत काल को सामंतवाद का स्वर्णयुग भी कहते हैं। तो ये दो चीजें आपको इसमें याद रखनी है।
नेक्स्ट आता है भरतपुर, करौली और धौलपुर किस प्राचीन नाम से जाना जाता है? तो दोस्तों देखो ये जो वैसे किस नाम से जाना जाएगा? सूरसेन के नाम से जाना जाता है। अब आता है विराट, तो विराट है वो मत्स्य जनपद की राजधानी थी, विराटनगर, जो जयपुर के आसपास का क्षेत्र था। जांगल है, जांगल बीकानेर का जो भूभाग था उसको जांगल प्रदेश बोलते थे। सीवी चित्तौड़ जो था उनकी जो राजधानी थी चित्तौड़ नगर की मध्यमिका, ठीक है, तो उस क्षेत्र को हम सीवी जनपद बोलते थे। तो आपका आंसर क्या आ गया? भरतपुर, करौली और धौलपुर क्षेत्र को हम सूरसेन कहते थे। तो ये आंसर आ गया इसमें। नेक्स्ट आता है किन विद्वानों ने राजपूतों को सिथियन, सिथियन का मतलब क्या क्या आ गया इसमें? शक, पहलव, कुषाण। सिथियन का मतलब क्या हो गया? ये जो शासन थे शक, पहलव, कुषाण, ये कहलाते थे सिथियन। मानकर इन्हें मध्य एशिया से आया बताया। तो यहाँ पे जो टोड और ब्रुक, इन्होंने क्या बताया था? इन राजपूतों को सिथियन मानकर मध्य एशिया से आया बताया। अलग-अलग शासकों ने अलग-अलग राजपूतों के बारे में परिभाषाएं दी कि भाई ये यहाँ के हैं, ये इनकी संतान है। लेकिन टोड और ब्रुक ने क्या बताया था? मध्य एशिया से आया बताया था इन राजपूतों को सिथियन मानकर। चौहान वंश का संस्थापक कौन था? तो दोस्तों चौहान वंश का संस्थापक देखिए ये है सांबर झील, ठीक है, और सांबर झील का जो आसपास का जो क्षेत्र था उसको क्या कहते थे? सपादलक्ष। क्या कहते थे? सपादलक्ष कहते थे। और सपादलक्ष जो है वो सांबर झील के आसपास का क्षेत्र को कहते थे। इसको राजधानी किसको बनाया गया? इस क्षेत्र को अहिछत्रपुर बोलते थे, यानी कि इन्होंने जो राजधानी बनाया था वो किसको बनाया था? अहिछत्रपुर को, ठीक है। और अहिछत्रपुर जो है वो नागौर क्षेत्र को बोलते हैं। किसको? नागौर का जो क्षेत्र है नागौर, उसको बोलेंगे अहिछत्रपुर। और यहाँ पे एक क्या था? मंदिर भी था। कौन से मंदिर? शाकंभरी मंदिर, इसलिए तो इनको शाकंभरी के चौहान कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे चौहान वंश का संस्थापक वासुदेव को कहा जाता है, ठीक है। बिजोलिया अभिलेख में लिखा हुआ है कि वासुदेव चौहान ने चौहान वंश की नींव रखी थी, ठीक है। इनको मूल पुरुष कहा जाता है वासुदेव चौहान को। अगला है राजस्थान में राठौड़ वंश का प्रथम शासक था। तो दोस्तों राठौड़ वंश का प्रथम शासक कौन था? आपको कोई अगर ये पूछ ले कि जो अंतिम राजपूत शासक कौन थे, मतलब आज अंतिम जो राजपूत वंश था वो कौन था? राठौड़ वंश था, ये याद रखना। अंतिम जो राजपूत वंश थे वो कौन था? राठौड़ वंश था। और राठौड़ वंश इनका जो शासक था, राठौड़ों का जो शासन था वो कहाँ पे? एक तो आता देखो मारवाड़, ठीक है, एक तो क्या आ गया दोस्तों, मारवाड़ आ गया, फिर आ गया आपका बीकानेर आ गया, ठीक है, और एक किशनगढ़। यहाँ पे क्या था, राठौड़ों का शासन था। अब इसके जो अंतिम, सॉरी, राजस्थान में राठौड़ के प्रथम शासक कौन थे? राव सिंहा। क्या गया इसमें? राव सिंहा थे। आपसे पूछे अंतिम राजपूत वंश कौन था? राठौड़ वंश था। प्रथम शासक कौन थे? राव सिंहा थे। और राठौड़ों का जो शासनकाल था वो कहाँ कहाँ था? मारवाड़ में, बीकानेर में और किशनगढ़। यहाँ पे इनके राठौड़ों का शासनकाल था। नेक्स्ट है, किस खिलजी वंश के शासक ने 1303 ईस्वी में चित्तौड़ पर आक्रमण किया था? दोस्तों जो खिलजी वंश था दिल्ली सल्तनत में उनका शासन था 1290 से 1320। ठीक है, किसका? खिलजी वंश का, दिल्ली सल्तनत पे। और इसके जो प्रथम शासक थे वो जलालुद्दीन थे और यहाँ पे उसके बाद में थे वो अलाउद्दीन खिलजी थे। 1303 में अलाउद्दीन खिलजी ने क्या किया था? यहाँ पे चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। किसने किया था? अलाउद्दीन खिलजी ने। और अलाउद्दीन खिलजी के जब आक्रमण किया तो वहां पे चित्तौड़ का शासक कौन था? रतन सिंह। कौन था? रतन सिंह। और ये क्या है? रतन सिंह मेवाड़ के गुहिल शाखा के अंतिम शासक हैं। कौन? रतन सिंह मेवाड़ में गुहिल शाखा के अंतिम शासक हैं। और इसी के समय क्या हुआ था? चित्तौड़ पर, चित्तौड़ का प्रथम शाखा हुआ था। और यहाँ पे बारह सौ छियानवे से 1316 तक अलाउद्दीन खिलजी का शासन था। कहाँ पर? दिल्ली सल्तनत में, यानी कि दिल्ली की गद्दी गद्दी पर बैठने वाले अलाउद्दीन खिलजी थे, उनका शासनकाल था बारह सौ छियानवे से 1316 तक था। अलाउद्दीन का शासनकाल यानी कि 20 वर्ष तक रहा था, ये भी आपको याद रखना है। उसके बाद में राजस्थान में मुस्लिम सत्ता का प्रसार करने वाले अलाउद्दीन खिलजी थे। किसमें? राजस्थान में। अगर आपसे पूछे कि मुस्लिम सत्ता का सबसे ज्यादा प्रसार करने वाले मुगल शासक कौन थे? अलाउद्दीन खिलजी थे। तो ये दो, दो तीन चीजें आपको याद रखनी है। तो इसका जो आंसर हो गया वो क्या हो गया? अलाउद्दीन खिलजी। और रतन सिंह उस समय शासक थे किसके? चित्तौड़ के। और यहाँ पे इनको क्या कहा जाता है? मेवाड़ के गुहिल शाखा के अंतिम शासक भी कहा जाता है। कई बार आपसे पूछ लिया जाए कि मेवाड़ में जो गुहिल शाखा है उसके अंतिम शासक कौन थे? तो रतन सिंह। और इन्हीं में क्या हुआ था? इन्हीं के समय में चित्तौड़ का प्रथम शाखा हुआ था, ये भी आपको याद रखना है। किस राजपूत रानी ने हुमायूं के पास राखी भेजकर बहादुर शाह के खिलाफ सहायता का संदेश भेजा था? बहादुर शाह गुजरात के गुजरात के ऊपर शासन कर रहे थे और यहाँ पे इन्होंने आक्रमण किया था 1534 में। 1534 में चित्तौड़ पर आक्रमण किया था। और उस समय चित्तौड़ में शासन कौन कर रहे थे? विक्रमादित्य। और विक्रमादित्य की आयु थी वो अल्प आयु थी और वो जो रानी कर्मावती थी उसके नेतृत्व में वहां पे शासन कर रहे थे। कौन? विक्रमादित्य।
अब यहाँ पे क्या हुआ, जो राजपूत रानी जो कर्मावती थी, इन्होंने हुमायूं को राखी भेजी थी सहायता के लिए। उस समय जो राजपूतों का जो नेतृत्व कर रहे थे वो बाघ सिंह थे। कौन थे? बाघ सिंह। और ये बाघ सिंह थे वो देवलिया प्रतापगढ़ के थे, जिनकी छतरी है वो चित्तौड़गढ़ में बनी हुई है। तो ये चीजें आपको इसमें क्या रखनी है, याद रखनी है। तो यहाँ पे आपका जो आंसर आ गया वो क्या आ गया, कर्मावती आ गया। इसको कर्णवती बोल दीजिए, चाहे कर्मावती बोल दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट आता है, मेवाड़ के किस महाराणा ने मुगलों से संधि की थी? मेवाड़ के किस महाराणा से महाराणा ने मुगलों से संधि की थी? तो मुगलों से संधि कब हुई थी? 1615 में, ठीक है। तो मुगलों की तरफ से संधि करने वाले कौन थे? खुर्रम सिंह। खुर्रम किसका नाम था भाई? शाहजहां का नाम था, ठीक है। तो देखिए शासन कौन कर रहा था वहां पर, यानी कि दिल्ली सल्तनत पे शासन कौन कर रहा था? जहांगीर शासन कर रहा था। और उस समय अमर सिंह प्रथम कौन थे? अमर सिंह प्रथम जो महाराणा प्रताप के बेटे थे, मेवाड़ के साथ में मुगलों से संधि करने वाले अमर सिंह थे, ठीक है। और खुर्रम खान ने क्या किया था, जो शाहजहां का नाम था, 1615 में इन्होंने मेवाड़ मेवाड़ के महाराणा मुगलों से संधि की थी। नेक्स्ट है, हरिकेली नाटक के रचयिता थे। हरिकेली नाटक के रचयिता कौन है? तो दोस्तों देखो, हरिकेली जो नाटक है वो संस्कृत भाषा का, ये याद रखना, एकमात्र संस्कृत भाषा में लिखा हुआ नाटक कौन सा है? हरिकेली नाटक। कई बार आपसे क्वेश्चन है वो पूछ लेते हैं। और यहाँ की रचयिता कौन है इसके हरिकेली के? विग्रहराज चतुर्थ। इनको बिसलदेव या कवि बांधव भी कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा युग सही सुमेलित है? हल्दी घाटी का युद्ध 1556, तो 1576 में हुआ था, याद रखना, तो ये तो गलत हो गया। खातौली का युद्ध 1517 में, तो खातौली का युद्ध है 1517 में ही हुआ था, बिल्कुल ठीक है। तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यावन में न होकर पहला तो ग्यारह सौ इक्यानवे और एक ग्यारह सौ बानवे। खानवा का युद्ध 1526 में नहीं हुआ था, 1527 में हुआ था। तो आपका आंसर क्या आ गया इसमें? सही जो सुमेलित है वो कौन सा? खातौली का युद्ध है, जो इसमें क्या आ गया आपका बी आंसर आ गया। नेक्स्ट है, वर्धा से राजस्थान केसरी नामक समाचार पत्र संपादक किसने किया था? वर्धा कहाँ है? महाराष्ट्र में है। और यहाँ पे देखिए जो राजस्थान सेवा संघ की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ उन्नीस में, राजस्थान सेवा संघ की स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस में, और उसको ट्रांसफर फिर अजमेर कर दिया गया था। तो राजस्थान में केसरी जो वर्धा है वो है कहाँ पे? महाराष्ट्र में है, और उसको अजमेर ट्रांसफर कर दिया गया। और उस समय राजस्थान केसरी नामक समाचार पत्र निकाला गया था, तो उसके संपादक कौन थे? विजय सिंह पथिक।
विजय सिंह पथिक का मूल नाम तो आपको पता ही है, भूप सिंह था, यूपी के थे और राजस्थान में किसान आंदोलन का जनक इन्हीं को कहा जाता है। तो आपका आंसर क्या आ गया इसमें? ए आंसर आ गया। राजस्थान में प्राचीन काल में कौन सी नदी प्रवाहित थी? प्राचीन काल में कौन सी नदी प्रवाहित थी? जिसका ऋग्वेद में सरस्वती नदी बोलते हैं और यहाँ पे जो हम मृत नदी भी कहा जाता है। तो आंसर क्या आ गया आपका? द आ गया इसमें। नेक्स्ट है, विराट नगर किस जनपद की राजधानी थी? विराट नगर है जो बैराट सभ्यता में इसको शामिल किया है, विराट नगर को, ठीक है, बैराट सभ्यता में है और ये अलवर का प्रवेश द्वार भी कहा जाता है। तो ये क्या आ गया आपका? मत्स्य। विराट नगर है वो किस जनपद की राजधानी थी? मत्स्य जनपद की राजधानी थी। तो आपका आंसर क्या आ गया इसमें? द आ गया। राजस्थान में जैन धर्म को प्रोत्साहित करने वाला मौर्यकालीन शासक कौन था? जैन धर्म को प्रोत्साहित करने वाला, देखिए जैन धर्म के 24 तीर्थंकर हुए थे। कितने? 24 तीर्थंकर हुए थे, जिसमें पहला था ऋषभदेव, प्रथम जो था वो ऋषभदेव था, और अंतिम जो महावीर, महावीर जी थे, ठीक है, महावीर जी थे। और महावीर जी को ही क्या किया जाता है, जैन धर्म का वास्तविक प्रचारक इनको कहा जाता है। अब एक था संथारा प्रथा, ठीक है, जैन धर्म का जो प्रथा चलती थी वो संथारा प्रथा, जिसमें क्या होता है, अन्न या जल का त्याग किया जाता है। दो शासक हुए थे मौर्यकालीन, दो शासक हुए थे, एक तो चंद्रगुप्त मौर्य और एक संप्रति। तो राजस्थान के अंदर चंद्रगुप्त मौर्य का इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल नहीं रहा है, संप्रति का ज्यादा रोल रहा है, जिन्होंने जैन धर्म को प्रोत्साहित किया था। कहाँ पर? राजस्थान में। तो आपका आंसर क्या गया इसमें? बी आ गया। अगला है, चीनी यात्री फाहियान ने राज्य के किस नगर की यात्रा की थी? तो दोस्तों देखिए, जो चीनी यात्री थे, एक हुआ करता था हेनसांग, एक है फाहियान। तो हेनसांग थे वो हर्ष के समय में भारत आए थे और इन्होंने बैराट और भीनमाल की यात्रा की थी। उसके बाद में जो चीनी यात्री फाहियान थे, फाहियान वो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी कि विक्रमादित्य के समय भारत आए थे और इन्होंने भीनमाल की यात्रा की थी। तो आपका आंसर क्या हो गया? ए आंसर हो गया। ठीक है, इस तरह से हमने इस सेशन के अंदर देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखे हैं और पार्ट सेकंड आएगा जो बहुत ही इससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। Thanks for watching it.